नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेश पुरी। आज 14 मई है और इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं देश और बिहार से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों की वैसी खबरों का जिसका सीधा संबंध आपके और हमारे जीवन से है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली खबर दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण से हमने लिया है। इसमें दिया है कि साल के अंत तक सबको लग जाएगी वैक्सीन। अगस्त से दिसंबर के बीच में 216 करोड़ डोज बनाने का रोड मैप तैयार हो चुका है। 18 साल से अधिक उम्र के पंचानवे करोड़ लोगों को दोनों डोज आ, से ज़्यादा होगी उपलब्ध। तो जो रोड मैप है वो तैयार हो चुका है और 216 करोड़ डोज जो है अगस्त से दिसंबर के बीच में बनाने की तैयारी चल रही है और सरकार का ये पूरा प्लानिंग है कि इस साल के अंत तक सभी लोगों का वैक्सीनेशन कर दिया जाए ताकि ये समस्या जो है फिर से देश को ना झेलना पड़े। वही अगली खबर हमने लिया है दैनिक जागरण से, इसमें दिया है कि लखनऊ समेत देश की एक सौ सत्तासी जिले में घट रहे हैं संक्रमण। आ, कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रहे भारत के लिए कुछ राहत के संकेत हैं। लखनऊ एवं वाराणसी समेत देश के एक सौ सत्तासी जिलों में पिछले दो हफ्तों से संक्रमण के नए मामले में गिरावट आ रही है। हल्का हालांकि सरकार ने सतर्क करते हुए कहा है कि कोरोना महामारी का चरम अभी आएगा और मामला बढ़ भी सकते हैं, इसलिए राज्य के साथ मिलकर तैयारियां करना जरूरी है। तो ऐसा नहीं है कि ये अब कोरोना का अंत शुरू हो गया है, इसका जो है फिर से चरम आ सकता है। वही अगली खबर हमने लिया है दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण से, इसमें दिया हुआ है कि यूपीएससी की पीटी सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। 27 जून को होने वाली परीक्षा अब 10 अक्टूबर को ली जाएगी और इसके तीन फेज होते हैं इस परीक्षा के, पीटी मेंस और इंटरव्यू। तो ये पीटी की परीक्षा है 2021 के लिए। वही अगली खबर जो है हमने दैनिक जागरण से लिया है, इसमें दिया हुआ है कि केरल में लॉकडाउन के बावजूद कम नहीं हो रहे हैं मामले, सख्त पाबंदियों का महाराष्ट्र में दिखा असर, मामले घटे पर मौतों का सिलसिला लगातार है जारी। दिल्ली में एक महीने बाद सामने आया सबसे कम केस, कर्नाटक को भी कुछ राहत। तो दक्षिण राज्यों में जो है ये आ, कम असर है और मामले जो हैं वहाँ बढ़ ही रहे हैं, लेकिन वही उत्तर भारत की बात करें तो यहाँ मामले जो हैं लगातार कम हो रहे हैं, जो कि अच्छे संकेत हैं। दिल्ली में भी कम हुआ है, यूपी में, बिहार में, झारखंड, इन सब राज्यों में मामले काफ़ी कम आए हैं। वही अगली खबर जो है हमने लिया है दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण से, इसमें दिया है कि 12 से 16 हफ्-, 16 हफ्ते के अंतर पर लगेगी कोविशील्ड की दूसरी डोज। आ, फिर से बढ़ाया गया है, पहले 28 दिन था, उसके बाद 42 से 56 दिन किया गया दूसरा डोज के लिए कोविशील्ड का, और अब जो है 12 से 16 हफ्ता के अंतर पर लगेगी। वही आ, गर्भवती और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी टीके के प्रभाव की जानकारी देकर टीकाकरण का विकल्प दिया जाए। कोरोना पॉजिटिव हो चुके लोगों को ठीक होने के छः महीने बाद टीका लगाया जाए, अभी चार से आठ हफ्ते बाद लगाया जाता है। तो ये रिकमेंडेशन किया गया है। सरकार ने कोविशील्ड के दो डोज के बीच में अंतर को छः से आठ हफ्ते से बढ़ाकर बारह से सोलह हफ्ता करने की मंजूरी दे दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को यह जानकारी दी कि इस संबंध में national technical advisory group of immunisation की कोविड नाइन्टीन की वर्किंग ग्रुप में सिफारिश की थी। कोवैक्सीन की दोनों डोज के बीच अंतर कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। वही कोवैक्सीन में कोई बदलाव नहीं है, लेकिन ये कोविशील्ड में किया गया है बदलाव और दिया हुआ है कि अगर पॉजिटिव हो चुके हैं उसके छः महीने बाद भी जो है टीका लगाया जाए। अभी जो है चार हफ्ते से आठ हफ्ते के बीच बाद जो है टीका लगाने के बारे में कहा जाता है। वही अगली खबर हमने लिया है जनसत्ता पेपर से, इसमें दिया है कि बच्चों पर टीके के दूसरे तीसरे चरण के परीक्षण को मिली मंजूरी। भारत बायोटेक ने नैदानिक परीक्षण का दिया था प्रस्ताव। आपको बता दें कि भारत के शीर्ष दवा नियामक ने भारत के बायोटेक के कोरोना रोधी टीके कोवैक्सीन का दो से 18 साल तक के बच्चों को लगाने के लिए दूसरे एवं तीसरे चरण का जो नैदानिक परीक्षण की मंजूरी दे दी है, यानी कि ट्रायल का मंजूरी दे दिया। यह जो ट्रायल है 525 स्वस्थ स्वयंसेवकों पर किया जाएगा। तो दो से 18 साल के बच्चों पर जो है दूसरा और तीसरा चरण का ट्रायल किया जाएगा। काफ़ी सकारात्मक खबर है, क्योंकि ऐसी खबरें आ रही थी कि जो तीसरा वेव आएगा उसमें बच्चे प्रभावित होंगे, तो ऐसे में उनका भी टीका करने के तैयार करने की दिशा में अंतिम चरण में कार्य चल रहा है और बहुत जल्द उन लोगों का भी टीका आ जाएगा मार्केट में और उसके बाद उनका भी टीकाकरण कर दिया जाएगा। वही अगली खबर जो है हमने लिया है जनसत्ता से, इसमें दिया है कि प्रवासी मजदूरों के लिए सामूहिक किचन की व्यवस्था करें, सुप्रीम कोर्ट का केंद्र दिल्ली, यूपी और हरियाणा को निर्देश। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को केंद्र सरकार और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में प्रवासी श्रमिकों को सूखा राशन और सामूहिक रसोई की सुविधा प्रदान करने का निर्देश दिया है। अदालत ने यह भी कहा है कि सूखा राशन प्रदान करते समय राज्यों के अधिकारियों को उन प्रवासी मजदूरों के लिए पहचान पत्र पर जोर नहीं देना चाहिए। वही अगली खबर भी हमने लिया जनसत्ता से, इसमें दिया हुआ है कि खुलेंगे यमुनोत्री और गंगोत्री के कपाट पर श्रद्धालु नहीं, आसपास में के गांव में कोई नहीं आएगा और केवल 20 से 25 लोग ही रहेंगे उपस्थित। जो चार धाम यात्रा है वो शुरुआत हो गई है, लेकिन यात्रियों के लिए नहीं रहेगा यह, बल्कि पूजा पाठ के लिए खुलेगा। और इसमें जो है ये दूसरा साल ऐसा हो रहा है कि आ, ये जो कपाट केवल खुल रहे हैं, लेकिन भक्तों के लिए ये चार धाम बंद हैं।
वही अगली खबर हमने प्रभात खबर से लिया, इसमें दिया है कि डब्ल्यू एच ओ से प्रमाणित कोई भी वैक्सीन आ सकेगी भारत। हाँ, बता दें कि देश में टीके की कमी के कारण सुस्त पड़े कोविड टीकाकरण के मद्देनजर केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। अब डब्ल्यू एच ओ और अमेरिका के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन से मंजूरी प्राप्त किसी भी कोविड टीके का भारत में आयात हो सकेगा। कोविड वैक्सीन निर्माता विदेशी कंपनियों से टीका मंगवाने के लिए आयातकों को जल्द से जल्द लाइसेंस देने का भी फैसला किया गया है। तो अब है जो डब्ल्यू एच ओ से प्रमाणित कोई भी वैक्सीन भारत में आ सकता है। वही अगली खबर भी हमने प्रभात खबर से ही लिया, इसमें दिया है कि 80 लाख से अधिक किसानों के खातों में आज पहुंचेंगे 1610 करोड़ रुपए। राज्य के 80 लाख से अधिक किसानों के खातों में शुक्रवार को 1610 करोड़ रुपए पहुंचेंगे। कृषि मंत्री अमरेंद्र सिंह, अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार 14 मई को राज्य के अस्सी लाख इक्यावन हजार पाँच सौ उनचास किसानों के खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के पैसा के खाते में भेज देगी। कुछ कुल 1610 करोड़ रुपए किसानों के खाते में डीबीटी के माध्यम से डाले जाएंगे। वही अगली खबर हमने हिंदुस्तान से लिया, इसमें दिया है कि बिहार में अब 25 तक लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। सरकारी कोविड अस्पतालों में सामुदायिक किचन की शुरुआत कर दी गई है। उसके बाद हार्डवेयर और खाद और बीज की दुकानें सप्ताह में 2 दिन खुलेंगी। वही शादी समारोह में अब 20 लोग ही शामिल हो सकेंगे। शहरों में सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे तक, तो गांव में 8 बजे से लेकर 12 बजे तक खुलेंगी दुकानें। वही अगली खबर हिंदुस्तान से ही, संविदा कर्मियों, स्वास्थ्य संविदा कर्मियों की हड़ताल खत्म। आपको बता दें कि पटना में संविदा स्वास्थ्य कर्मियों कर्मियों की हड़ताल जो है समाप्त कर काम पर वापस लौट आए हैं। बिहार सरकार, बिहार स्वास्थ्य संविदा कर्मी संघ के सचिव ललन कुमार सिंह ने स्वास्थ्य संविदा कर्मियों के होम आइसोलेशन पर जाने के निर्णय को वापस लेने की घोषणा की है। वही अगली खबर हिंदुस्तान से ही कि विटामिन सी और जिंक का ज़्यादा सेवन ठीक नहीं है। विटामिन सी के ज़्यादा सेवन करने से आपको किडनी में पथरी का संभावना रहता है। तो वही जिंक जो है वायरस से, जिंक का भी कोई भी दवा जो है अभी जो है प्रिकॉशनरी मीन्स सावधानी के लिए लोग जो है विटामिन सी और जिंक का सेवन ज़्यादा कर रहे हैं। तो ऐसे में आप डॉक्टर से संपर्क करें और एक निश्चित दिन ही इस दवा का आप सेवन करें। ज़्यादा सेवन करना जो है वो आपके सेहत के लिए ठीक नहीं है, ऐसा हिंदुस्तान में जो है वो रिपोर्ट दिया हुआ है। वही अगली खबर भी हिंदुस्तान से, इसमें दिया है कि पटना में 20 मौत, चौदह सौ पचासी नए संक्रमित। परसों पटना में संक्रमितों की संख्या 1000 से नीचे चली गई थी, लेकिन फिर से चौदह सौ पचासी लोकल पटना में संक्रमित पाए गए। और सबसे बड़ी बात, बिहार में सात हज़ार सात सौ के आसपास जो है कुल संक्रमित पाए गए पिछले 24 घंटे में। और ये संकेत है बिहार में लॉकडाउन के सकारात्मक उपलब्धि का। और आपको बता दें कि पटना में फिर मामले जो हैं वो बड़े हैं, परसों 1000 से नीचे था और अभी चौदह सौ पचासी है। वही अगली खबर भी हमने लिया है आ, हिंदुस्तान से, इसमें दिया है कि बाढ़ पूर्व की तैयारियों पर 26 जिलों को किया गया अलर्ट, राहत शिविर लगाने और वाली जगहों पर पेयजल स्वच्छता के दिए गए निर्देश।
मुख्यमंत्री के आदेश के बाद अभियंताओं को पीएचईडी ने जारी किया दिशा निर्देश। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों पर ऊंचे प्लेटफॉर्म के साथ चापाकल लगाने का निर्देश दिया गया है। तो बाढ़ की तैयारियां जो है वो शुरू हो गई हैं। वही अगली खबर प्रभात खबर से, कोरोना वैक्सीन के साथ ब्लैक फंगस को भी बचाएगी। कोरोना से ठीक होने वाले के बाद ब्लैक फंगस का हो रहा है संक्रमण और ऐसे में जो भी वैक्सीनेशन कराए हैं, जिनको वैक्सीन लगा है वो उन्हें ब्लैक फंगस में मदद करेगा। और बता दें आपको कि बिहार में ब्लैक फंगस भी जो है वो दस्तक दे चुका है। कल 10 लोग जो हैं इसके चपेट में आए और वैक्सीनेशन जो है सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र है जो कि आपको इस बीमारी से, इसके साइड इफेक्ट सब कुछ से बचाएगा। तो जल्द से जल्द वैक्सीनेशन कराएं। वही अगली खबर काफ़ी परेशान करने वाली है कि इतनी सख्ती के सख्ती है लॉकडाउन को लेकर, फिर भी हर दिन बगैर मास्क के पकड़े जा रहे हैं चार हज़ार लोग। ये काफ़ी आश्चर्य की बात है कि इतना जागरूकता फैलाने के बाद, इतना बीमारी के जो है वो भयंकर रूप के बाद लोग अभी भी बिना मास्क के निकल रहे हैं, जबकि मास्क जो है सबसे बड़ा इसके लिए सुरक्षा तंत्र बताया गया, हथियार बताया गया इस बीमारी से लड़ने के लिए। लेकिन फिर भी जो है हर एक दिन पटना में पुलिस मुख्यालय की ओर से लगातार अभियान चलाने का निर्देश और डीजीपी बोले हैं कि रात में भी चौक चौराहे पर तैनात रहेगी पुलिस। तो आप समझ लीजिए कि पटना में चार हज़ार लोग पकड़े जाते हैं, ऐसे कितने लोग होंगे जो नहीं पकड़े जाते हैं। तो काफ़ी ये चिंता वाली बात है। मास्क पहने, सरकार जो भी गाइडलाइन जारी करती है उसे ज़रूर पालन करें। वही आपको बता दें अंतिम खबर जो है वो आयोग की सूचना के इंतजार में मेडिकल लगाए दरोगा अभ्यर्थी पहुंचे हाई कोर्ट। पंद्रह सौ के आसपास दो मेडिकल लगाए हुए थे कैंडिडेट जिनका फिजिकल होना था, डेट नहीं आने इसके बाद वे दरोगा अभ्यर्थी अब कोर्ट की का शरण ले चुके हैं। तो ये थी आज पटना और देश से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों की वैसी खबरें जिनका सीधा संबंध आपके और हमारे जीवन से है। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे पेज न्यूज़ पीआर को फॉलो करें। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।